Brought to you by itel.
Prajwal Revanna, इन पर यौन शोषण का आरोप है। इस आरोप में इनके पिता और होलेनरासीपुर से विधायक HD Revanna भी शामिल हैं। कथित तौर पर प्रज्वल के तकरीबन 2000 से ज़्यादा आपत्तिजनक वीडियो वायरल हो रहे हैं। रेवन्ना कर्नाटक के हासन से जनता दल सेक्युलर के टिकट पर लोकसभा सांसद हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी जेडीएस गठबंधन ने इन्हें ही प्रत्याशी बनाया था। पीएम मोदी खुद इनके प्रचार के लिए आए थे। रेवन्ना का एक परिचय और भी है। ये पूर्व प्रधानमंत्री HD Devegowda के पोते और कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री HD Kumarswamy के भतीजे हैं। रेवन्ना के कथित वीडियो वायरल होने के बाद से ही सियासी घमासान मचा हुआ है। अब आपको इसके पीछे की कहानी बताते हैं। 26 अप्रैल को दूसरे चरण की वोटिंग हुई। इंडियन एक्सप्रेस में छपी खबर के मुताबिक इससे तीन दिन पहले हासन लोकसभा क्षेत्र में तकरीबन 2000 पेन ड्राइव्स बांटी गई। ये पेन ड्राइव्स बस अड्डों पर खड़ी बस की सीटों, पार्कों में रखी गई। पेन ड्राइव्स में 2000 फोटोज और वीडियोस थे। इसी के कुछ घंटों बाद ये फोटोज और वीडियोस व्हाट्सएप पर शेयर किए जाने लगे। इंडिया टुडे के कंसल्टिंग एडिटर राजदीप सरदेसाई ने अपने एक ट्वीट में एक पुलिसकर्मी के हवाले से लिखा है कि पेन ड्राइव में करीब हज़ार वीडियोस हैं। जानकारी है कि पीड़िताओं में सरकारी कर्मचारी, हाउस हेल्प, पार्टी वर्कर्स और असंगठित क्षेत्र से जुड़ी महिलाएं शामिल हैं। एक महिला ने HD Revanna और प्रज्वल के खिलाफ एफआईआर कराई है। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक महिला ने बताया वो रेवन्ना की पत्नी भवानी के रिश्तेदार हैं। वो रेवन्ना के घर हाउस हेल्प के तौर पर काम करती थी। महिला का कहना है कि नौकरी शुरू करने के चार महीने बाद से रेवन्ना ने उन्हें परेशान करना शुरू कर दिया था। महिला का कहना है कि जब पत्नी बाहर होती तब रेवन्ना किसी न किसी बहाने उन्हें कमरे में बुलाते और गलत तरीके से छूने लगते। वहीं प्रज्वल का ऐसा खौफ था कि उनके आते ही हम स्टोर में छिप जाते थे। महिला ने आरोप लगाया कि प्रज्वल उसकी बेटी को वीडियो कॉल कर अश्लील बात करता था। महिला की शिकायत के आधार पर पुलिस ने धारा तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन डी, पाँच सौ छह, पाँच सौ नौ में केस दर्ज किया है। महिला ने रेवन्ना और प्रज्वल पर 2019 से 2022 तक यौन शोषण करने का आरोप लगाया है। रेवन्ना वोटिंग के बाद ही जर्मनी चले गए हैं। कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने एसआईटी टीम गठित कर मामले की जांच के आदेश दिए हैं। इस मामले पर राजनीतिक गलियारों में हल्ला मच गया है। पक्ष और विपक्ष दोनों ही ओर से बयान आ रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री HD Kumarswamy इस पूरे विवाद से खुद को अलग कर चुके हैं। अगर वो यानी Prajwal Revanna दूसरे देश गए हैं तो सरकार उन्हें वापस लाएगी। पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है, चाहे मैं हूं या फिर HD Devegowda. हमने हमेशा महिलाओं का सम्मान किया है। जब भी वे शिकायत लेकर आई हमने उनकी समस्याओं के समाधान की कोशिश की। सीएम पहले ही एसआईटी जांच के आदेश दे चुके हैं। जांच शुरू हो गई है। एसआईटी टीम उन्हें यानी Prajwal Revanna विदेश से वापस लाएगी। ये मेरी चिंता का विषय नहीं है। मामले पर कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा की भी प्रतिक्रिया आई है। वो कहती हैं कि जब मैं अपनी बेटी से मिलने विदेश गई थी तो मोदी जी मेरे विदेश जाने पर टिप्पणी कर रहे थे। मेरे विदेश जाने का मोदी जी को पता रहता है, लेकिन जब इस तरह का अपराधी देश छोड़ता है तो उन्हें नहीं पता चलता।
मैं उनसे पूछना चाहती हूं कि आज कर्नाटका में एक बहुत बड़ी बात निकली है कि उनके साथ जो मंच पे खड़े थे, जिनके लिए मोदी जी ने वोट मांगा, उन्होंने हजारों महिलाओं के साथ दुष्कर्म किया, हजारों महिलाओं के साथ। मैं पूछना चाहती हूं मोदी जी क्या कहते हैं इसके बारे में, क्या कहते हैं हमारे प्रधानमंत्री इसके बारे में, हमारे गृह मंत्री क्या कहते हैं इसके बारे में। कुछ समय पहले तीन दिनों के लिए मैं अपनी बेटी से मिलने गई, प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी बोलने लगे कि प्रियंका गांधी विदेश में गई है। जहां मैं जाती हूं इनको पता चल जाता है, जहां विपक्ष के नेता जाते हैं इनको पता चल जाता है, लेकिन इस तरह का अपराधी, इस तरह का राक्षस इस देश को छोड़ के चले जाता है और इनको पता नहीं चलता।
सोमवार 29 अप्रैल की दोपहर कांग्रेस की ओर से सुप्रिया श्रीनेत ने इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि Prajwal Revanna ने सैकड़ों महिलाओं का जीवन तबाह किया और देश छोड़कर भाग गया।
ये पिक्चर गले में पटका डाले हुए भारतीय जनता पार्टी का, ये पिक्चर Prajwal Revanna की है। यहां मंच पर मोदी जी के साथ अभी 14 अप्रैल को Prajwal Revanna हासन से MP हैं। ये देखिए, मोदी जी के वृहद परिवार का हिस्सा है। ये पूर्व प्रधानमंत्री HD Devegowda जी के पोते हैं, पौत्र हैं। मोदी जी के, मोदी का परिवार वाले वृहद परिवार का भी हिस्सा है। 14 अप्रैल की ये फोटो है, 14 अप्रैल बमुश्किल दो हफ्ते पहले की। ये जेडीएस से सांसद हैं, हासन से बीजेपी और जेडीएस के साझा उम्मीदवार हैं। दो हफ्ते पहले जब मोदी इनके साथ मंच साझा कर रहे थे मैसूरू में, तो इनकी खूब तारीफ करी थी, इनकी पीठ ठोकी थी और इनके लिए वोट मांगा था।
इस मामले पर अब HD Revanna का भी बयान आ गया है। न्यूज एजेंसी एएनआई से बातचीत के दौरान कहा कि वो डरकर भागेंगे नहीं। जेडीएस के विधायक शरणा गौड़ा कानपुर ने HD Devegowda को लेटर लिखकर Prajwal Revanna को पार्टी से निष्कासित करने की अपील की है। उनका मानना है कि Prajwal Revanna की वजह से जेडीएस पार्टी को शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है। आज तक के सहयोगी नागार्जुन और अनघा की रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी नेता देवराजे गौड़ा ने पिछले साल दिसंबर में प्रदेश अध्यक्ष बीवाई विजयेंद्र को पत्र लिखा था। बीजेपी नेता ने अपने पत्र में लिखा था कि Prajwal Revanna सहित HD Devegowda परिवार के कई नेताओं के खिलाफ गंभीर आरोप हैं। उन्होंने पत्र में दावा किया कि उन्हें एक पेन ड्राइव मिली थी जिसमें महिलाओं, जिसमें सरकारी अधिकारियों सहित के 2976 वीडियो थे। इन वीडियोस में वह आपत्तिजनक स्थिति में थे। इस वीडियो का इस्तेमाल उन्हें ब्लैकमेल करने के लिए किया जा रहा था। इस बीच कांग्रेस के नेता सड़कों पर भी प्रदर्शन करते नजर आए हैं। एसआईटी टीम जांच कर रही है। इस मामले में हर पल नए अपडेट्स आ रहे हैं। इस खबर के अपडेट हम आपको बताते रहेंगे। आपके लिए सारी जानकारी जुटाई है हमारे साथी रजत पांडे ने। मैं हूं हिमांशु, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।